नमस्कार, मकर संक्रांति और Lohri की हार्दिक शुभकामनाएं। देखिए, त्यौहार जो है ना वो स्वास्थ्य से ही जुड़े हुए होते हैं और स्वास्थ्य के बिना कोई त्यौहार नहीं होता। आपसे अगर कहें कि ये जो उमंग आज है, मकर संक्रांति की हो चाहे Lohri की हो, ये उमंग अगर आज से तीन महीने पहले मन में लानी हो तो नहीं आएगी। ये मौसम है जो हमारे अंदर ऐसी भावना लेकर आता है। तो आप देखें कि मकर संक्रांति के ऊपर तिल खाने का बड़ा महत्व होता है। आप देखें कि प्रकृति ने जो है वो इस मौसम में तिल दिए, क्यों दिए? कि इस मौसम में खाने का होता है। इसको सूर्य और शनि से भी जोड़ा जाता है कि शनि के दान, शनि के अंदर खाने में शनि के संबंधित तिल को इसीलिए रखा गया कि शनि ग्रह जो है वो अब जैसे एक राशि है मकर राशि, अभी सूर्य जो था वो धनु राशि में था। इसका साइंटिफिक बता रहा हूँ, कोई ये कह दे कि आप तो ज्योतिष की बात करने लग गए। सूर्य जो है वो एक राशि में एक महीने रहता है, यानी धनु राशि में था। धनु राशि होती है गुरु की, बृहस्पति की। बृहस्पति रा, राशि में गरिष्ठ भोजन खाया जाता है, गरिष्ठ रहता है, शरीर में भारीपन रहता है। आपने देखा होगा सर्दियों में गरिष्ठ भोजन से शरीर में Motapa आ जाता है, वजन बढ़ जाता है। तिल खाने का महत्व ये है कि मकर संक्रांति के दिन हम दो तीन दिन तिल के लड्डू खाते हैं, तिल की पट्टी खाते हैं, गजक खाते हैं। इससे क्या होगा, शरीर के अंदर एक फर्मेंटेशन होगा। जो ठंडक के समय में हमने गरिष्ठ भोजन खाया वो तेल उसको पचाने का प्रयास करेगा। वो जैसे ही पच जाएगा वैसे ही शनि की राशि यानी एक महीने सूर्य शनि की राशि में रहेगा। इसी दिन से गर्मी आनी शुरू हो जाएगी, तो वो जो खाया हुआ तिल है वो उस जो हमने गरिष्ठ खाया उसको मिक्स करके हमारे शरीर को स्वास्थ्य प्रदान करेगा। उसी के कुछ दिन बाद जो है वो बसंत पंचमी आ जाती है और बसंत पंचमी जो है वो बड़ा सुंदर, यानी पूरी पृथ्वी का अगर एक साल में सबसे बेस्ट समय माना जाए तो बसंत पंचमी का होता है। बसंत बयार बहने लगती है और वो एक आनंद का वातावरण हमारे मन में आता है। आनंद कब आएगा? जब शरीर स्वस्थ रहेगा। शरीर स्वस्थ रखने के लिए सर्दियों में हमने गरिष्ठ खाया तो उसको तो कहीं ना कहीं काटना पड़ेगा ना, तो काटने के लिए तिल का तेल, तिल के लड्डू और ये इस समय जो है हम लोग ये सारी चीजें खाते हैं। इसको एक त्योहार का नाम दे दिया। प्राकृतिक रूप से देखिए ऋषि मुनियों ने हमारे मकर संक्रांति को शुरुआत की, क्योंकि क्योंकि एक महीना जब सूर्य धनु राशि से मकर राशि में जिस दिन आता है उसी दिन से सूर्य जैसे पूरब से दक्षिण की ओर जाता है। ये ये पूरब है और अगर इधर दक्षिण माने, ऐसे दक्षिण माने तो मेरे सामने अगर पूरब इधर दक्षिण है तो दक्षिणायन जाता है सूर्य। आज जैसे सूर्य लास्ट यहाँ पर है, अब यहाँ से वापस ऊपर आना शुरू हो जाएगा और जून के महीने में एकदम सेंटर में रहेगा, यानी यहाँ पर सूर्य रहेगा। अभी जो सूर्य है वो यहाँ है लास्ट, तो यहाँ जब सूर्य होता है तो यहाँ ठंडक बढ़ती है और सूर्य ऊपर आता है तो गर्मी बढ़ती है। तो जैसे ही उत्तरायण ये लास्ट पॉइंट है, अब मकर संक्रांति के अगले दिन से तिल भर तिल भर दिन बड़ा होगा, इसीलिए तिल का प्रयोग भी माना जाता है। तो यहाँ से तिल भर दिन बड़ा हो गया है और अब धीरे धीरे गर्मी बढ़नी शुरू हो जाएगी और जिस दिन बसंत पंचमी होगी उस दिन हमें बहुत अच्छा सा फील होना शुरू हो जाएगा। ये है तिल का महत्व। तो हमें इस समय तिल जो है वो खाना चाहिए, हमारे शरीर के स्वास्थ्य के लिए बहुत बढ़िया रहता है। सर्दियों में मैंने आपको कहा है कि तिल का तेल जो है वो सिर में भी लगाना, शरीर में मालिश भी करना और उसको खान पान में भी लेना, क्योंकि तासीर तिल की जो है वो गर्म होती है। बहुत अच्छा इसमें कैल्शियम होता है, विटामिन सी होता है, मिनरल्स होते हैं, बहुत अच्छी चीज़ है तिल। ऋषि मुनियों ने इसको ऐसे जोड़ा कि अगर तिल आप खाते हैं तो तिल का दान भी करिए, यानी समाज को भी स्वास्थ्य बांटिए, समाज को भी खिलाइए। अगर किसी के पास तिल नहीं है, तिल का तेल नहीं है, तो वो दान करने से उस व्यक्ति के पास आ जाए, चाहे गरीब हो, चाहे जिनके पास नहीं है, अभावग्रस्त लोग हैं, उन तक ये दान जाए तो वो भी तिल के लड्डू खाएं। तो सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे संतु निरामया। ये पूरे जो ब्रह्मांड में वसुधैव कुटुंबकम की जो भावना है ये ऋषि मुनियों ने ली और मकर संक्रांति के दिन दान का प्रयोग बताया, क्योंकि शनि से रिलेटेड, शनि की राशि है और शनि की राशि में कर्मशीलता होनी चाहिए, मेहनत होनी चाहिए। तो जो व्यक्ति सर्दियों में आराम पसंद रहा है, रिजाई में ओढ़ कर सोया है, वो अपने आलस्य को त्यागे। मकर संक्रांति के बाद व्यक्ति में एक गर्मी का भाव बढ़े, क्योंकि जैसे ही शरीर में गर्मी आएगी वैसे ही उसकी क्रियाशीलता बढ़ेगी। आपने देखा होगा कि जैसे कोई पशु है या कोई व्यक्ति है, ठंड होती है तो सिकुड़ता जाता है, गर्मी होती है तो फैलता जाता है। रात को अगर सोता है तो जैसे जैसे ठंड होती है वैसे वैसे कपड़े में सिकुड़ता जाएगा, जैसे ही गर्मी आएगी वैसे वैसे फैलता जाएगा। गर्मियों में व्यक्ति फैल के सोता है, सर्दियों में सिकुड़ के सोता है। तो जैसे ही हमने अब इस सर्दी को तोड़ते हुए बीच में तिल के लड्डू खाए, तिल का तेल लिया, तो हमारे शरीर में गर्मी का आभास हुआ और हमारी क्रियाशीलता बढ़ गई। तो ये जो समय है ये क्रियाशीलता बढ़ाने का है। Lohri में भी इस समय नाच गाकर जो लोग हैं वो अपनी खुशी का इजहार करते हैं, यानी अब खेती की ओर जाने का समय आ गया। अब खेत को जो है वो बहुत बढ़िया तरीके से हम अपने जीवन में खुशहाली लाने के लिए सेवा करेंगे खेत की। ये ऐसा विचार जो है इन त्योहारों के माध्यम से हमें मिलता है। तो आज का ये जो एपिसोड है ये हमारा इस त्यौहार के महत्व के बारे में चर्चा करने का था। तो हमारे जो बच्चे हैं, जो बड़े हैं, आज के दिन मकर संक्रांति के दिन पतंगे उड़ाते हैं, बहुत क्रियाशीलता रहती है। पतंग के बहाने से उनके ऊपर चढ़ना उतरना सब कुछ रहता है। तो आज के बाद में क्रियाशीलता बढ़ जाए और आप अपने कार्यों में नई गति, नई ओज, नई तेज जो है अपने जीवन में प्राप्त करें, ऐसा विचार करते हुए आज मकर संक्रांति और Lohri की मैं आपको विशेष शुभकामनाएं देते हुए लेता हूं इजाज़त। मेरे साथी नरेश जी शर्मा के साथ Dr.Manoj Yogacharya, Trinetra TV के लिए नमस्कार।